आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे भारत के एक ऐसे राज्य के बारे में जिसे चैंपियन की भूमी कहा जाता है। एक ऐसा राज्य जहां के किसान भारत के सबसे अमीर किसान माने जाते हैं और भारत का सबसे पहले 100% इलेक्ट्रिफिकेशन यहीं हुआ था। इस राज्य की बोली और भाशा बहुती प्यारी मानी जाती हैं और यहां के यूँआ बहुती लंबे और ताखतवर। भारत को इंटरनेशनल गेम में सबसे ज्यादा पदक इसी राज्य के लोग लाते हैं और पूरी दुनिया में सबसे बहतरीन बासमती राइस का उतपादन भी इसी राज्य में होता है एक ऐसा राज्य जहां गाय ताय करती है कि कोई कितना अमीरिया खरीब है इस प्रदेश के लोग दूध और दूध से बनी चीजों को खाना बहुत ही ज्यादा पसंद करते हैं ये राज्य महा भारत के एतिहास ग्युद्ध की जगे रही है दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं भारत का सबसे अनुठा राज्य हर्याना की तो देर किस बात की अपना सीट बेल्ट मांद लीज अच्छे से और निकलते हैं हर्याना की एक शांदार सफर पर सबसे पहले आपको बता दे की हर्याना देश के उत्री भाग मिस्तित एक राज्य है हर्याना को भाषा की आधार पर एक नमबर 1966 को पंजाब के पूरवी भाग को अलग किया गया था राज्य की राजधानी चंडिगड है जो अपने पडोसी राज्य पंजाब की साथ साजवा करती है राज्य की क्षेत्रफल की बात करें तो इसकी क्षेत्रफल इसे भारत की 21 वा सबसे बड़ा राज्य बनाती है वहीं जनसंख्या के हिसाब से ये राज्य पूरे भारत में अठारवा स्थान है हर्याना में कुल 22 जिले हैं जिन में से जिन्द जिला सबसे पुराना जिला मारा जाता है जल संख्या की दिष्टी से हर्याना का सबसे बड़ा जिला फरीदाबाद है वहीं क्षत्रफल की आधार पर भिवानी सबसे बड़ा जिला है हर्याना की चाहोदी की बात करे तो ये राज्ये चारों तरफ से लैंड लॉक है राज्ये की उत्तर में पंजाब और हिमाचर प्रदीश दक्षिन और पश्चिम में राजस्थान से जुड़ी हुई है राजधानी दिल्ली हर्याना से तीन तरफ से घिरी हुई है और यही वज़य है कि हर्याना का दक्षणी क्षेत्र को राष्टी राजधानी में शामिल किया गया है चंडिगर्ड ना सिर्फ हर्याना की राजधानी है बलकि ये पंजाब की भी राजधानी है चंडिगर्ड को भारत के प्लांट शेहरों में से एक माना जाता है जहां आधुनिकता के साथ साथ प्राचीन चीजों को भी सहेज कर रखा जाता है। चंडिगड में आपको कई परेटन स्थल मिलेंगे जहां जाकर आप अपनी थकान मिटा सकते हैं। जिन में रॉक गार्डन, रोस गार्डन, बटरफ्लाई पार्क, टेरेस्ट, गार्डन और भी बहुत कुछ। प्राचीन ब्रिजबाशा बोली जाती है। कारण बच्चे के जन और शादी विवाह या फिर किसी भी धार्मिक और समाजिक समारू में एक साथ शामिल होते हैं। सफेद रंक बनाया जाता है। ये पहनावे राज्य की संस्कृती को दर्शाते हैं। गुरुग्राम, करनाल, महिंदरगड, जिले, हर्याना में शामिल कर दिये जाएंगे। इस तरह पंजाब से अलग होकर हर्याना का जन हुआ। दोस्तो हर्याना भारत के अमीर राज्यों में से एक है और प्रतिविक्ति आय के हिसाब से ये देश का दूसरा सबसे अमीर राज्य है। अगर यहां के रहने वाले लोगों की आय की बात करे तो आप हैरान हो जाएंगे। क्योंकि इस राज्यों के रहने वाले प्रतिविक्ति आय लगभग 2,90,000 है। आपको ये जानकर हैरानी होगी कि पूरे भारत में सबसे ज्यादा ग्रामीन करोड़ पती भी इसी राज्यों में है। पदक भारत के पास हर्याना से है। गाई में भी काफी आगे है। एक रिपोर्ट के अनुसार राज्यों की लिट्रेसी रेट 67.91 परसंट है जो की बागी राज्यों के मुकाबले काफी अच्छे है। दोस्तो आज हमारा देश बहुती तेजी से विकास कर रहा है। बहुत सारे क्षेतर में बहुती बहतरीन काम हुआ है। शेतर है इलेक्रिसिटी क्या आपको पता है कि भारत वो कौन सा राज्य हैं जहां सबसे पहले बिजली पहुची थी। शेतर के बारे में जहां महा भारत का महा युद्ध हुआ था जिसके बाद रिशी वेद व्यास जी ने महा भारत ग्रंथ की रचना की। साथ ही यहां की लड़कियां भी बहुत ही खुब्सुरत और शारिडिक रूप से बहुत ही मजबूत। इसके अलावा हर्याना राज्य की लड़की हर क्षितर में बहुत आगे हैं चाहे वो एजुकेशन सेक्टर हो या स्पोर्ट सेक्टर। हर्याना की लोग मुख्य रूप से चावल, गेहू, बाजरा, मक्का, जौ, गन्ना, कपास, दलहन और आलू की खेती करते हैं। साथ ही यहां की लोग तरह तरह की सबजी ब्यूगाते हैं जिसके कारण यहां की किसानों को साल भर कुछ न कुछ इंकम होती रहती हैं। हर्याना की लोग मुख्य रूप से अपने भूजन में दूध दही को शामिल करते हैं। और मक्षन या गुड का इस्तिमाल करते हैं। रोटी के अलावा लोगों की खानपार में लसी, ककड़ी के सबजी, बाजले की खिचडी और मिक्स दाल शामिल है। अगर मीठे की बात करें तो हर्याना में सबसे प्रसिद यहां का स्वीट इश गेवर है। इस डिश को अलग-अलग तरह की दाल और चीने के साथ मिलाकर बनाया जाता है। इसे खास पर्व और त्योहारों की दारान बनाया जाता है। यहां की लोगों की आया का पहला स्ट्रोत तो क्रिशी है, जब की राज्यका पशुपालन गरामीर ख्षित्रो का आया का दूसरा स्ट्रोत है। हर्याना की ज्याददर किसान भैस और गाय पालते हैं। इस राज्यका मुर्रा भैस पूरे भारत में पसिद्द है। इस भैस को हर्याना में कला सोना के नाम से भी जाना जाता है आपकी जानकारी के लिए बतादो कि हर्याना 83.81 लैक टन दूद प्रती साल उपादन करता है जो देश के कुल दूद उपादन का 5.4 पतिशत से ज्यादा है यहां जिस किसान के पास जतनी गाई और भैस होती है उसको उतने अमीर माना जाता है जिहां आपने सही सुना इस राज्य में अमीर और गरीब गाई और भैस की संख्या टाय करता है कमाल है दोस्तो हर्याना के सबसे लोग कप्रिये शिल्प मेले का नाम सूरजकुंड है जो की हर्याना के सूरजकुंड जिले में हर साल आयोजित किया जाता है ये मेला मुख्यत है 14 दिनों तक चलता है जसमें कई देश-विदेश से लोग अपने सामानों को वेशने आते हैं अब हम आपको इस राज्य के सबसे आधुनिक शहर गुडगाव के बारे में बताते हैं इस शहर को साइबर सिटी, मैडिसन, कॉल सेंटर कैपिटल, इलेक्ट्रोनिक सिटी ये भी कह सकते हैं यहां आपको बड़े बड़े नैशनल और इंटरनेशनल कंपनी के आफिस इस शहर में देखने को मिलेंगे यहां आपको कई बड़े बड़े मॉल देखने को मिलेंगे जिसके कारण इस शहर को बारत का मॉल कैपिटल भी कहा जाता है चलिए अब हम आपको बताते हैं कि आपको हर्याना घूमने के लिए कितने पैसे लगेंगे और आप यहां तक कैसे पहुंच सकते हैं आपको बता दे कि 7-8 दिन में लगबग 65-70,000 रुपए खर्च करने होंगे आप अगर फ्लाइट से जाना चाहते हैं तो आपको पहले चंडिगर पहुचना पड़ेगा इसके अलावा आप रेइन और बस से भी हर्याना आ सकते हैं तो दोस्तो ये थी देश की एतिहासिक राज्य हर्याना कैसा लगा बताईए कॉमेंट्स में आप में से अगर कोई है हर्याना से तो हमें कॉमेंट्स में ज़रू बताईए क्या कभी आपने विजिट की है इसको और अगर किया है तो अपने experience हमारे साथ share ज़रू करें वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, शेर कीजिए, कॉमेंट्स कीजिए, धन्यवाद